है लो गाइज रवीज की पारचाहा में आप सभी लोगों का सवगत है आज हम लोग क्लास टेंथ की साइन्स का पहला चैप्टर चेमीकल रियेक्शन्स एंड डिसकस करेंगे इस चैप्टर का जो सबसे पहला टॉपिक है वह एक आप जब यह टर्म हम सुनते हैं केमिकल रियक्शन तो क्या आता है हमारे दिमाग में अखिर एक केमिकल रियक्शन क्या होती है एक्चुली अगर हम अपने चारों तरफ डिल्लैक में देखें तो सायद केमिकल रियक्शन के बिना हमारी लाइफ ही इनकम्प्लीट हमारी लाइफ के बहुत से मेजर परपर्ज या जो मेजर वर्क्स हैं वो सब के सब एक केमिकल रियक्शन सबसे इंपॉर्टेंट जो केमिकल रियक्शन हमारी लाइफ में होती है वह कुकिंग अप फूड और डाइजेशन आप फूड खाना बनाना और उसका पचना कुकिंग आप फूड और डाइजेशन आप फूड यह दोनों ही एक केमिकल रियक्शन इसी तरह से हम अगर देखते हैं अपने इट माउस फेर में चारो तरफ तो वहां पर हमको आइरन के बहुत सारे टुकड़े पड़े हुए मिल जाएंगे कुछ टुकड़े होंगे जो इस इस पैचुला की तरह साइन कर रहे होंगे अब देख रहे हैं कि यह आईरन है और यह क्या है इसका सर्फेस कैसा है साइन कर रहा है लेकिन उसी जगह पर यह एक पेयर आफ टंग है यह सब लेबरेट्री एक्किपमेंट से जो लैब में हम यूज करते हैं यह पेयर आफ टंग है अब इसके सर्फेस को अगर हम ध्यान से देखें तो एक brown color की layer हमको इसके उपर दिख रही होगी अब देख सकते हैं कि इसके सर्फेस पे पूरी तरह से एक brown color की layer आ चुकी है अब ये क्या है ये भी तो एक chemical reaction ही है rusting of iron यानि कि पहला था cooking food digestion of food और ये जो हम बात कर रहे हैं rusting of iron ये सब के सब एक chemical reaction है यानि हम अपनी daily life में ना जाने कितनी ही chemical reactions का daily use करते हैं सायद हमें कुछ reactions का पता होता है और कुछ का नहीं तो आज हम discuss करने वाले है chemical reactions आखिर होती क्या है इनको हम define कैसे करेंगे तो सबसे पहला example तो हम देख चुके हैं cooking of food और digestion of food rusting of iron जो main example है जो आपके NCRT book में मिंसन किया गया है जिससे questions बनते हैं उसके बारे में discuss करेंगे rusting of iron में क्या होता है जब iron को हम लोग air में expose कर देते हैं in the presence of moisture iron की किसी भी चीज़ को हम air में expose कर दें in the presence of H2O यानि की water क्या होता है उसके surface पे उसके surface पे एक नया molecule बनता है Fe2O3.XH2O इसी को हम लोग कहते हैं rust वहां पर यह अविक्रिया होती है यानि की यह reaction वहां पर होती है अब एक chemical reaction को define कैसे करेंगे यहां हम देख रहे हैं कि पहले बहुत सारी अलद अलद चीज़े थी इन सभी चीजों ने मिल के एक नई चीज बनाई तो यह क्या है प्रोडक्ट है यानि कि किसी भी chemical reaction के major दो पार्ट होते हैं एक reactant और दूसरा product यह जो चीज़े हमने reaction में इस्तेमाल की हैं इसको हम लोग क्या कहेंगे प्रोडक्ट कहेंगे यह तो एक जनरल वे में था कि हम कैसे समझे सकते हैं यह क्या है एक इसी से मिलता जुलता एक और एक्जामपन हम अपने डेली लाइफ में रोज इस्तेमाल करते हैं इसे में पाउडर में रेली हम रूफेत look के ड्लोगों के ओरों में या आसपास में तो वहां पर टीका करेंशा पर मतशनार मातास गांतलों ऑगज हैं और यह कि मषेतने हन्ल आजो इसयांके past class Marriage अउनल और अर। लाइम्बान एंदर करते हैं कि चुने का पानी admiredWow证द तो पहले इसका जो कलर होता है औो क्या होता है की सब्सक्राइब हुदाय और जाब गयंक्राइब वक से की छाव जाता है कि एड करने के बाद इसका ब्लमलड बबंब को मिर्वेश MON øंय विएकर रियक्षन ही हो रही है गो फरने टेर्मर इक है इन्ग्रीडेर मेह पाय लाई-टार था है कि क्यूमीन और ये जो इंग्रीडियेंट है ये lovers की प्रिजिंच में बैर सनी की लाइम याँ वान करने के बाद हमें कमेंट करके बताइए कि आपने क्या आप जरू किया थोड़ा सा टर्मरीक पाउडर लीजिए उसको वाटर में डिजाल कीजिए सेलुबल होने के बाद उसमें थोड़ा सा लाइम वाटर एड़ कीजिए यह आपको किसी भी सौप से जनरल सौप से असानी से मिल जाएगा और इनको आएड करने के बाद आपने क्या अपजरु किया यह चीज हमें अप कमेंट बॉक्स में बताईए आखिर अपने कौन सी रियक्षंट्ट था यह जो चेंज हमने बताया कि यह से तूरौन ट्रेड़ी हो जाता है क्या यह आप जरुब किया आपने एक बार हम भी कर करके देखते हैं यह जो है ये देखिये यहांपे यह लाइम वाटर है इस लाइम वाटर में अबanych month वाध में अब हम स्पेचुला की हैल्प से क unplos iyi तोरा सा टर्मेड पॉड़र याड करेंगे आप देख सकते हैं इसको अड़करते हैं यहां और थोड़ी सा सेक्ट करते हैं यह एक्सपरिमेंट आप करके देखिएगा इसको थोड़ी जेख करते रहें अगर हम तो धीरे धीरे इसका जो color होगा देख रहे हैं आप यलो से change होना start हो गया है और इसको सेक करेंगे देखिए इसको थोड़ी देर सेख करते रहें अगर हम तो आप यहां पे देख सकते हैं कि इसका जो कलर वो क्या थोड़ा सा रेडिस होना इस्टार्ट हो गया है अगर इसी को हम थोड़ी देर अप्रॉक्समेट फाइब मिनट के लिए रख दें तो उसके बाद इसका जो कलर होगा वो पूरी दरह से रेडिस हो जाएगा तो इसको हम पांच मिनट के लिए रख देते हैं और आगे बढ़ते हैं अब अगर हमें एक केमिकल रियक्शन को अगर हमारे दिमाग में केमिकल रियक्शन सुनने के बाद यह सेंटेंस आता है कि वेन टू सब्स्टेंसेज कंबाइन टू इच एगर बस यहां तक अगर हम सोचते हैं कि उनका कॉम्बिनेशन होना ही एक केमिकल रियक्शन है तो नहीं अगर हम थोड़ा सा वाटर लें और उसमें सैंड एड करें तो क्या यह एक केमिकल रियक्शन है नहीं है क्योंकि वहां पर कोई चेंज नहीं हो रहा है वो बस आपस में मिल गए हैं वो मिक्स्चर फॉर्मेशन होगा तो अगर हमें केमिकल रियक्शन की बात करते हैं तो के chemical reaction में क्या जरूरी है कि जब दो substance आपस में combine हो substance A and substance B कि दोनों की ही अलग अलग properties होंगी और जब यह combine हो तो एक नया compound form होना चाहिए जिसकी जो प्रॉपर्टी हों वो इन दोनों से तोटली क्या हो दिफरेंट यानि की हमारी कैमिकल रियक्षिन का जो इसकी जो डेफिनीशन होगी क्या होगी अप्रोसेस इन विच थो और मोर सबस्टेंस कंबाइन विट इच अज़ दो फॉर्म अनिव सब्स्टेंस विट निव प्रोपर्टी is known as chemical reaction a process in which two substances combine with each other to form a new substance with new properties is known as chemical reaction अब एक एक्जाम्पल देखते हैं अभी तक हम लोग बेलिग्ट की जम पर डिसकस कर रहे थी आब हम लोग कि भुप में एक जांप प्रस नने से एगर लोग घ्लियं कलोराइड सल्यूशन गो है अब कैंश्यम कलोराइड दिश्विशन को अगर एड करते हैं कि रियंग Combeny, कि बेरियम क्लॉराइड सेल्यूशन को जब हम सोडियम कार्बोनेट में एड करते हैं तो आए देखते हैं क्या होता है क्या कोई नया सब्स्टेंस बनता है अगर बनता है तो वो क्या होगा क्या हम इन दोनों को मिलाने के बाद यह जो प्रोसेस है इसे केमिकल रियक्शन कहें हमें तो इसके लिए ऐसाउद भिंगे तो इसके लिए आओ हरे को मुझे यह कुछ मैं हमने क्या लिए वुए है। टेस्ट वी में हमने शोडियंų कारबोनेट सलूशन ले रखा तुर्णा आड़न। इसको थोड़ा सा शेक कर देते हैं ताक्क और लत गोष्व हो जाए इसमें अब हम एड करने जा रहे हैं थोड़ा सा बेरियम क्लोराइड सेलूशन अब ये बेरियम क्लोराइड अभी देवो दोनों ही ट्रांस्पारेंट हैं अब अगर इसमें हम बेरियम क्लोराइड सेलूशन एड करते हैं तुरंत ही देखिए एक नए सब्स्टेंस का फॉर्मेशन हुआ जैसे ही हम इसमें थोड़ा सा बेरियम क्लॉराइड करते हैं आप यहां पर देख सकते हैं कि नए कंपाउंड का फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया अगर इसी को हम थोड़ा सा और सेख करें तो यह यह देखिए यहां पर पूरा एक वाइट कलर का जो लिक्विड है वो तयार हो चुका है अब इसको अगर हम थोड़ी दिर रख दें तो यह जो पार्टिकल्स हैं यह प्रेसिपिटाइज हो जाएंगे और यहां पर टेस्ट्यूब में नीचे बैठ जाएंगे देख रहा हैं आप कि यह कौन सी रियक्षिंड होई है अगर हम यहां देख행 तो यह बैरियम क्रूराइड को एड़ किया किसमें सोडियम कार्बोनेट में यह जू वाइट कलर का बना यह जो वाइट कलर है किसकी वज़े से आया यह जो बाइट पार्टिकल्स हैं कि यही सबस्टेंस के हैं यानि कि पर जरूर कुछ ना कुछ नया फॉर्म हुआ होगा कोई नया कंपाउंन फॉर्म हुआ निफ्रेंट प्रॉपर्टीज के साथ में कैसे यहां पर यह जो बेरियम क्लोराइड है बेरियम क्लोराइड का यह जो बेरियम है यह 2 प्लस होता है और कार्बोनेट 2 माइनस होता है जब दो सबस्टेंस आपस में मिलते हैं तो यह एक दूसरे के आइंस को एक्सचेंज करते हैं आपस में यहां पर क्या कि यह वैलियंग्द के साथ में बना रहा है वैलियंग्द कामाता शहाल जो कर भावल का हम आ कि मैं। और यह जो sodium है, यह solution में ही रहेगा, sodium chloride के form में, Na और Cl मिलके आपस में क्या बना रहे हैं, 2 NaCl, यानि कि जब barium chloride और sodium carbonate आपस में react करते हैं, तो यह barium जो है, यह CO3 के साथ में क्या करता है, barium carbonate बनाता है, इसका precipitate अभी बना, और यह जो sodium और chlorine है, यह आपस में मिलके NaCl form करते हैं, जो वही solution में present रहता है, तो देख रहे हैं हम यहाँ पे, कि दो substance, दो substance आपस में मिलके, एक बिलकुल ही नया substance form कर रहे हैं, इसी process को कहा जाता है, chemical reaction, तो अब इस reaction को जो भी हमने कराया है, एक बाद फिर से देख लेते हैं, क्या किया हमने यहाँ पे, एक test tube में sodium carbonate लिया था, और इसी में क्या एट किया था, barium chloride, तो यह देखें यहाँ पे, white color का पूरा-पूरा precipitate नीचे बैठ चुका है, अगर हमने दो मिनट के लिए इसको stand down किया, कि आराम से precipitize हो सके, तो उसके बाद हम देख सकते हैं, यह उपर एक clear solution है, और नीचे य यहाँ पे यह जो बना है, यह barium carbonate, अब देख सकते हैं, clearly कि इसके जो सारे particles से पूरे के पूरे नीचे precipitize हो चुके हैं, अब इससे पहले जो भी हमने reaction कराई थी, उसको भी देख लेते हैं, यह देखिए, जो mix किया था हमने turmeric powder and lime water को, तो उसका जो color है, वो पूरी तरह से reddish हो चुका है, अब यहाँ पे भी वही reaction हुई है, जो हमने पीछे बताया, कि turmeric powder में जब हम कोई base add करते हैं, तो उसका जो color होता है, वो reddish हो जाता है, यह आप लोग घर पे करके जरूर देखिएगा, और हमें बताईएगा, कि आपने कौन सा change आप जरू किया, अब एक second question में, वो reaction भी एक बार करके देखते हैं, उस reaction में क्या कहा गया, कि जब aluminium sulfate में barium chloride add करते हैं, तब क्या होता है, यह aluminium sulfate है, इस aluminium sulfate में अगर हम barium chloride add करते हैं, तो क्या होता है, यह barium chloride है, यह aluminium sulfate है, इसमें भी ध्यान से देखिएगा, आप लोग, जब बेरियम क्लोराइड हम एड़ कर रहे हैं, तो एड़ करने के तुरंत बाद ही हम देख सकते हैं कि वाइट कलर का यह जो प्रेसिपिटेट है 2SO4 का whole thrice और add क्या किया था barium chloride भीए CL2 अब अगर हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो यह जो sulfate है यह किसके साथ जाएगा barium के साथ sulfate 2- होता है और 1 barium 2 plus होता है तो यहाँ पर अगर ध्यान से देखें तो एक barium से एक sulfate आयन जाके attach होगा तो यहाँ पर 3 sulfate आयन है तो barium के भी कितने होने चाहिए तीन आयन होने चाहिए और यह तीनों barium sulfate से attach होंगे और क्या बनाएंगे barium sulfate यह जो white color का precipitate बना था वहाँ test tube में यह white color का precipitate क्या था barium sulfate था और यहाँ पर यह जो aluminium है यह chlorine के साथ में यह जो chloride ion यहाँ पर बनेंगे इनके साथ में बनाएगा ALCl3 के दो molecules यहने की aluminium trig chloride तो simply अभी हमने इतना समझा सिर्फ कि आखिर एक chemical reaction है क्या सिर्फ दो substances का अपस में combine हो जाना ही कोई chemical reaction नहीं वो mixture formation है हाँ किसी चीज़ को हम chemical reaction तब कहेंगे जब कोई दो substance आपस में combine हो और combine होने के साथ ही साथ एक नए substance का formation करें जिसकी जो properties हो पुराने substances से बिलकुल change हो आज हम लोगों ने तीन reaction को अभी तुरंत यहां पर करके देखा एक तर्मरीक की lime water के साथ में दूसरा barium chloride की sodium carbonate के साथ में और तीसरी aluminum sulfate की barium chloride के साथ यह जो reaction है यह आपके page number six question number two जो है उसका second part है और यह उसकी balanced equation है अभी इनके बारे में हम आगे भी discuss करेंगे अब जानते हैं आखिरे chemical reaction की parts कौन कौन से होते हैं बता चुके हैं हम कि एक reactant और दूसरे product जिन ingredients को mix कर रहे हैं जो reaction में participate कर रहे हैं उन ingredients को उन substances को क्या कहा जाता है reactant कहा जाता है और जो substance reaction के बाद form होते हैं उन्हें हम लोग क्या कहते हैं product कहते हैं definition एक बार जल्दी से revise कर लेते हैं chemical reaction क्या है a process in which two or more substances combine with each other to form a new substance with new properties is known as chemical reaction second है reactant the substances which take part in a chemical reaction is known as reactants इसके बाद product क्या होते हैं the substance formed in the reaction या the substance formed after the combination of reactants is known as product तो आई का हमारा भी न भूलें ताकि आपको हमारे नए वीडियो टाइम टू टाइम मिलते रहें थैंक यू